कुछ तो नया होगा, ये तो तय बात है। ऐसा नहीं है कि पुराने पैटर्न से होगा, क्योंकि सरकार जब भी आपके बदलती है तो अपना पैटर्न लागू करती है। अब जो नया पैटर्न होगा उसमें क्या हो सकता है, मैं आपको एक और बात बताऊं। नया पैटर्न जब भी आता है वो बिल्कुल यूनिक होता है। आप ये मान के चलिए, कभी ऐसा नहीं होगा कि पुराने पैटर्न्स वापस लाए जाएं, बहुत नगण्य चांस होते हैं, क्योंकि पुराने पैटर्न में कई खामियां रही होगी तभी उसको हटा के नया पैटर्न लाया गया। यूनिक पैटर्न में हमेशा ध्यान रखना कि पिछले से वो ठीक किया जाएगा, खराब नहीं किया जाएगा, तो वो बेहतर होगा, ये तय मानिए आप, बेहतर पैटर्न होगा और पिछले से कभी भी बदतर नहीं होता। हमेशा चीज़ें यही होती है कि जब भी नए पैटर्न आते हैं तो पिछले से थोड़ा ठीक पैटर्न ही आता है, ठीक है, उससे वर्स्ट पैटर्न कभी नहीं आते। बहुत स्पष्ट कह दूं, पात्रता तो होगी, इसके बिना अध्यापक भर्ती होगी नहीं। क्यों नहीं होगी? क्योंकि ये राष्ट्रीय शिक्षा नीति की मांग है। राजस्थान में आज जिस पार्टी की सरकार है वही पार्टी राष्ट्रीय शिक्षा नीति लेके आई है और वो राष्ट्रीय शिक्षा नीति लागू करने में बहुत आमादा है और बहुत त्वरित रूप से काम कर रहे हैं। पात्रता तो होगी, पहली बात। दूसरी बात, अब बात आती है पात्रता हो जाने के बाद में फिर इस पात्रता में बाद में होगी मुख्य परीक्षा, ठीक है, मुख्य परीक्षा भी होगी। ये दो परीक्षाएं होनी होनी है और ये तय बात है। अब यहाँ पे क्या हो सकता है, यहाँ पे अधिकतम ये हो सकता है कि पात्रता परीक्षा में ये लोग ये कर सकते हैं कि भाई पात्रता की मेरिट बनाई जाएगी और उसके बाद है वो फर्स्ट पेपर, उसमें सेकंड पेपर दिला दिया जाए। ऐसा करना भी अनुचित होगा, बच्चे कोर्ट में चले जाएंगे। क्यों? क्योंकि पात्रता का मतलब ये होता है कि जितना एक न्यूनतम क्राइटेरिया रखा उसको पास करना है ना। अब ये नेट वाला फॉर्मेट नहीं कर सकते। अब हो सकता है कि ऐसे नेट वाला फॉर्मेट कर दे कि भाई पंद्रह परसेंट जो बच्चे टॉप आएंगे उन्हीं को अध्यापक भर्ती परीक्षा में बैठने दिया जाएगा, ये भी पॉसिबल हो सकता है। लेकिन इसमें फिर कोर्ट में जाने के चांसेस है वो थोड़े से ज़्यादा रहते हैं। तो पात्रता भी होगी, मुख्य भी होगी। एक तो विकल्प ये बैठता है। दूसरा विकल्प ये बैठता है कि चलो पात्रता ना करें, सीधी मुख्य परीक्षा कर दे, है ना, सीधी मान लो मुख्य परीक्षा कर दे। अब अगर मुख्य परीक्षा डायरेक्ट की जाती है तो इसमें फिर दो चीज़ें होगी। पहली चीज़ तो ये होगी कि इसमें आपके मुख्य परीक्षा में फिर दो पेपर करेंगे, ठीक है, जैसा कि First grade में और सेकंड ग्रेड में होता है। पेपर फर्स्ट कर देंगे और पेपर सेकंड कर देंगे, ठीक है, और ये सुबह शाम हो जाएगा। अब पेपर फर्स्ट और सेकंड जैसा कि अध्यापक, वरिष्ठ अध्यापक में और First grade में होता है, वैसे मुख्य परीक्षा में फर्स्ट और सेकंड पेपर कर देंगे और इसमें ये कह देंगे कि न्यूनतम आपको जैसे First grade में चालीस परसेंट वाला जो रूल्स है वो लागू कर देंगे, ठीक है। अब चालीस परसेंट का जब रूल्स लागू करेंगे तो पात्रता तो आ गई अपने आप ही। जैसे First grade और सेकंड ग्रेड में चालीस परसेंट का रूल्स है वो पात्रता हो जाती है। नेट में भी ऐसा रूल्स है कि दोनों पेपर में मिला के आपको चालीस परसेंट नंबर लाने होते हैं, ठीक है। तो इसमें क्या होगा कि जैसे REET में जैसे परीक्षा कराई, REET के बाद छः महीने तक REET का रिजल्ट नहीं आता और फिर मेंस की फॉर्म आते हैं, बहुत सारा समय लग जाता है। इसमें सच में प्रक्रिया डेढ़ दो साल की हो जाती है। तो मुझे यूँ लगता है कि ये लोग क्या करेंगे, एक परीक्षा करवाएंगे, जैसे मुख्य परीक्षा का नाम दिया जाएगा या सीधा कह, कह दिया जाएगा अध्यापक भर्ती परीक्षा, ठीक है। और इसमें करेंगे क्या, इसमें अध्यापक परीक्षा लिख के और फिर इसमें दो पेपर कर देंगे। एक ऑप्शन ये भी हो सकता है कि जिसने भी बीएड और बीएसटीसी है उनके लिए एक पात्रता करवा देंगे और उस पात्रता को पास करने वाला अध्यापक, वरिष्ठ अध्यापक और First grade तीनों के लिए एलिजिबल माना जाएगा। क्योंकि राष्ट्रीय शिक्षा नीति के अनुसार ये सिस्टम भी पॉसिबल है कि ये कॉमन पात्रता परीक्षा हो, है ना, सी कॉमन एलिजिबिलिटी टेस्ट, जैसे सीईटी होता है ना, वैसे इनका अलग कर लेंगे एक, जिसमें क्या करेंगे, टीचिंग मेथड, साइकोलॉजी वगैरह जो भी टीचर्स के लिए ज़रूरी है वो कर लो। उसमें जो भी पास होगा उसमें First grade, सेकंड ग्रेड और third grade तीनों एलिजिबल हो जाएंगे। फिर आपके First grade के भी दो पेपर है, सेकंड के भी दो पेपर है, third grade के भी आपके दो पेपर कर देंगे। तो ये हो सकता है, लेकिन इसकी संभावना भी मुझे कम लग रही है। अब मेरा जो आपको फाइनली अल्टीमेट है वो ये है कि सारे आयाम देखने के बाद में मैं बहुत आश्वस्त हूँ कि ये जो बिंदु है इसको लागू किया जा सकता है, ठीक है, चालीस परसेंट रूल्स के साथ में लागू किया जा सकता है और इसके साथ ही आपकी आगामी भर्ती जो है वो पॉसिबल है। निन्यानवे परसेंट चांसेस इस बात के बैठ रहे हैं, ठीक है। इसलिए आपको बिल्कुल भी नहीं घबराना। आप ये कह सकते हो सर मैं पढ़ रहा हूँ पिछले सात आठ महीने से REET और REET मुख्य परीक्षा और उसकी तैयारी कर रहा हूँ सर, फिर मेरी तो तैयारी बर्बाद हो जाएगी। देखो मैं आपको एक बात बता देता हूँ, इस परीक्षा में मनोविज्ञान एक सौ एक परसेंट रहेगा। इस परीक्षा में राजस्थान का जो जीएस है ये हंड्रेड परसेंट रहेगा। इस परीक्षा में शिक्षण विधियां आपके एक सौ एक परसेंट रहेगी। इस परीक्षा के अंदर आपके अगर एल वन के स्टूडेंट है तो आपके वो पर्यावरण का जो भाग है वो हंड्रेड परसेंट रहेगा। अगर आप एल टू के स्टूडेंट है तो डेफिनेटली आपके जो विज्ञान का भाग है वो, या फिर आपके सामाजिक है तो सामाजिक का भाग एक सौ एक परसेंट रहेगा, ठीक है। तो अब आप ये समझ लीजिए कि आप अभी भी यही पढ़ रहे हैं, क्योंकि देखो अगर आप REET के हिसाब से पढ़ रहे हैं तो यही पांच पोर्शन पढ़ रहे हैं, लैंग्वेज एक्स्ट्रा पढ़ रहे हैं। अगर आप मुख्य परीक्षा पढ़ रहे हैं तो मुख्य परीक्षा में आपको पता है कि राजस्थान जी की मनोविज्ञान और शिक्षण विधियां जो है वो मोस्टली वही है, एटी से नाइन्टी परसेंट कोर्स इन तीन चार चीज़ों का है, है ना। तो आप यही पढ़ रहे हैं ना, इसमें भी यही होगा, कुछ भी एक्स्ट्रा नहीं होगा। अब प्रणालियां इधर उधर हो सकती है लेकिन अंदर के पाठ्यक्रम सेम होते हैं। तो मैं आप सभी विद्यार्थियों से बड़ी विनम्र तरीके से विनती कर रहा हूँ, एक सलाह दे रहा हूँ कि इन सारी चीज़ों से दूर रहिए, ये अखबारी खबरों से भ्रमित ना हो फालतू का, क्योंकि ये खबरें जो है प्रथम दृष्टि है कि प्रमाणिक नहीं है। दूसरी दृष्टि ये है कि इस खबर को जिस तरह से पत्रकार लिखता है वैसी खबर होती नहीं है। सब तैयार होंगे, एक्स्ट्रा वाली लिस्ट बना के वो बाद में तैयार कर लेना, और ये तो होता है तो मैं तो मानता हूँ कि बहुत शानदार हो रहा है।